हेलो एवरिवन इस वीडियो लेक्चर स्रीज में हम नेटा नेट पेपर फर्स्ट के मैच से सम्बंदित को सोल करें और इस वीडियो लेक्चर में भी हम एक कोश्चन सोल करेंगे और यह कोश्चन प्रिविएस पेपर से लिया गया है कोश्चन इस परकार है in a college having 300 students every student reads 5 newspaper and every newspaper is read by 60 students the number of newspapers required is तो simply इनोंने कहा है कि college में 300 students हैं और हर student 5 newspaper पढ़ता है और एक newspaper 60 student द्वारा पढ़ा जाता है तो हमें exactly कितने newspaper चाहिए इसके लिए तो चलिए इस question को सोल करते हैं step by step तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें दिया हुआ है कि एक विद्यारती एक student जो है वो 5 newspaper पढ़ता है और total विद्यारती भी दिये हुए हैं वो दिये हुए हैं 300-300 तो एक विद्यारती 5 newspaper पढ़ता है तो 300 विद्यारती कितने newspaper पढ़ेंगे पंदरा सो कॉशन में ये भी दिया हुआ है कि जो एक न्यूस पेपर है वो 60 विद्यारतियों द्वारा पढ़ा जाता है एक न्यूस पेपर को 60 विद्यारति पढ़ते हैं तो अब टोटल हमें कितने न्यूस पेपर चाहिएंगे हमें पता है कि 1500 न्यूस पेपर पढ़े जाते हैं पर एक न्यूस पेपर को 60 विध्यारती पढ़ते हैं तो simply 1500 डिवाइड बाई 60 is equal to 25 तो हमें exactly 25 न्यूस पेपर चाहिए थैंक्यू आप अपने सुझाओ हमें कमेंट बॉक्स में लिखके दे सकते हैं हमसे जुड़े रहने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें सीखते रहिए मुस्कुराते रहिए